और आइए बात करते हैं पहाड़ चीरने वाले प्रहार की। उत्तराखंड से लेकर हिमाचल तक मानसून का ऐसा हमला है कि धरती हिली हुई है। हिमाचल के Chamba में बादल फटने से बाढ़ आई, कहर बरपाया बाढ़ ने। उत्तराखंड में चमोली से चंपावत तक पहाड़ खिसकने से कई जगहों पर आवाजाही बंद हो गई है। कुदरत के कहर का वीडियो विश्लेषण आज की स्पेशल रिपोर्ट में देखिए।
पहाड़ के सीने को चीरता पानी का ये प्रहार है। हिमाचल की वादियों में कुदरत का कोहराम है। शहरों को डराता पानी का शोर है। कुदरत के क्रोध के सामने कहां किसी का जोर है। चाहे पहाड़ हो या फिर मैदान, धरती का हर इलाका मौसम की मार से हिला हुआ है। सबसे पहले हिमाचल पर हो रहे कुदरत के ताबड़तोड़ हमलों की तस्वीरें देखिए और ये पहली तस्वीर Chamba जिले से आई है। खूबसूरत वादियों के लिए नामी Chamba को मानो इन दिनों कुदरत की नजर लग गई है। Chamba से करीब 50 किलोमीटर दूर पड़ता है Himachal Pradesh का छोटा सा कस्बा सलूणी, और इसी सलूणी के गुलेल और कंधवारा में बादल फटने के बाद आई बाढ़ से मची है तबाही।
देखिए कैसे पहाड़ का सीना चीर कर आता पानी घर के पास की जमीन को लीलता हुआ आगे बढ़ रहा है। करीब आधा दर्जन घरों को इसी पानी ने अपने आगोश में ले लिया। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे ऊपर से पानी के साथ आए बड़े बड़े पत्थरों ने घरों को चपेट में ले लिया है। पहाड़ को चीरता हुआ नीचे आ रहा पानी सब कुछ बहा कर ले जा रहा है। दोनों तरफ घर हैं और घर के बीच लग रहा है मानो नदी की धारा बह रही हो। आसपास खड़े लोग बेबस होकर सिर्फ प्रलय के इस पानी को निहार रहे हैं। पानी का यह प्रकोप कितना विकराल है, इसका अंदाजा आप इस पहिए से लगा सकते हैं, जो इस बात का सबूत है कि ये पानी सब कुछ बहा कर ले गया। कुदरत का क्रोध जब शांत हुआ और पानी उतरा, तब एबीपी न्यूज का कैमरा भी मौके पर पहुंचा और फिर जो तस्वीर दिखी वो इतना बताने के लिए काफी थी कि यहाँ के लोगों का काफी कुछ चला जा चुका है। कहीं कोई गाड़ी फंसी हुई है तो कहीं कोई कार और बाइक रोड पर पलटी हुई है। लोग घर और दुकानों से मलबा निकालकर जिंदगी फिर से पटरी पर लाने की कोशिश कर रहे हैं।
लग रहा गड्डियां बड़ी खड़ी थी, जेसीबी के बंदे ने निकले।
बताया जा रहा है कि इस पानी की वजह से 15 साल के युवक की जान चली गई। फिलहाल सलूणी के आसपास के गांवों में नदी नाले उफान पर हैं। पहाड़ी से आए भारी भरकम चट्टान के पुल पर गिरने से प्रघाला नाला में निर्माणाधीन पुल क्षतिग्रस्त हो गया। कई जगहों पर रोड पर मलबा आने से आवाजाही बंद है।
अब जरा Chamba की ही ये तस्वीर देखिए। झरने की शक्ल में पहाड़ से गिरता पानी रोड पर कहर बनकर टूट रहा है। ऊपर से गिरता पानी, रोड पर बड़े बड़े पत्थर और इस बहाव में एक बाइक सवार को निकालने की जद्दोजहद। रोड पर पानी की धार इतनी तेज है कि देखिए कैसे चार लोग मिलकर एक बाइक को चट्टानों के बीच से निकालने की कोशिश कर रहे हैं। किसी तरह संघर्ष के साथ बाइक को निकालने में ये लोग कामयाब हो पाए। हालांकि इस तरह की तस्वीरें हादसे को न्योता देने वाली हैं। हमारी अपील है कि इस तरह से खतरनाक रास्तों को पार करने की कोशिश ना करें, क्योंकि ये कोशिश जानलेवा साबित हो सकती है। मानसून के इस मौसम में हिमाचल पर कुदरत किस तरह से हमलावर है, उसका सबूत ये एक और तस्वीर है। किन्नौर में देखिए कैसे पहाड़ का हिस्सा टूटकर हाईवे पर आ गया। कुदरत की ये चोट सिर्फ हिमाचल की पहाड़ियों पर नहीं, उत्तराखंड की बात करें तो यहाँ भी चमोली से चंपावत तक कहीं चट्टान टूटकर रोड पर गिर रही है तो कहीं पहाड़ का हिस्सा पानी में कहर बरपा रहा है।
ये पूरी मात्रा में पूरा नीचे आ
और जोशीमठ की ये तीन तस्वीरें कुदरत के इसी कहर की गवाही दे रही है।
बहुत ही भयंकर नज़ारा यहाँ पे देखने को, ये देख सकते हैं आप, बहुत डर लग रहा है, भयानक दृश्य। आप देख सकते हैं आवाज़ इतनी तेज आ रही है कि बहुत डर लग रही है इसमें।
ये तस्वीरें जोशीमठ की हैं। बद्रीनाथ हाईवे पर हेलक के पास पहाड़ से चट्टान की गिरने का ये रौद्र रूप जिसने भी देखा हैरान रह गया। चंपावत में रविवार को हाईवे पर पहाड़ का हिस्सा टूटकर गिरा था, जिसके बाद टनकपुर की ओर जाने वाला रास्ता बंद हो गया। प्रशासन ने हाईवे की मरम्मत का काम पूरा कर लिया है, जिसके बाद आवाजाही सुबह से शुरू हो गई। पहाड़ पर कुदरत के इस प्रहार को देखने के बाद अब जरा दक्षिण भारत चलिए और देखिए कैसे छोटी सी लापरवाही जिंदगी पर भारी पड़ जाती है। आंध्र प्रदेश के कुरनूल में फ्रेंडशिप डे के मौके पर लॉन्ग ड्राइव पर जाने का प्लान जानलेवा साबित हो गया। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे पानी के बीचों बीच कार फंसी है और लोग इसे निकालने में जुटे हैं। कुंडू नदी के पानी का बहाव रविवार को इतना तेज था कि कार ले जाने की गलती महंगी पड़ी और एक युवक की मौत हो गई।
और लोग ऐसी गलतियां कर रहे हैं जिसका कोई मतलब नहीं बनता। मध्य प्रदेश के खरगोन से आई ये तस्वीर बताती है कि हम कितने लापरवाह हो रहे हैं। कारें पानी में डूबी हुई हैं और कुछ लोग कारों को पानी से निकालने की कोशिश कर रहे हैं। आपके मन में सवाल होगा कि ये कारें पानी के बीचों बीच कैसे पहुंच गई? तो इसका जवाब सुनकर आप हैरान भी होंगे और परेशान भी। असल में जब पुल के नीचे नदी में पानी कम था, तब सूखी नदी में पिकनिक मनाने के लिए इंदौर से 13 गाड़ियों में आए 35 लोग मौज मस्ती कर रहे थे। तभी नदी में पानी बढ़ा और अचानक इतना पानी आ गया कि लोगों ने भागकर जान बचा ली, लेकिन गाड़ियां पानी में तैरने लगी। पुल पर देखने वालों का मेला सा लग गया। स्थानीय लोगों को खबर मिली तो रेस्क्यू का इंतजाम किया गया और फिर जो गाड़ियां निकल सकती थी उन्हें ट्रैक्टर की मदद से निकाला गया। बताया जा रहा है कि 8 गाड़ियां ट्रैक्टर की मदद से निकाली गईं, जबकि 2 कारें बह गईं। असल में पहाड़ी नदी का पानी बहुत तेजी से आता है और फिर तेजी से उतर जाता है। इस वजह से लोग लापरवाही करते हैं और ये लापरवाही कैसे भारी पड़ जाती है, इसका जीता जागता उदाहरण आप देख चुके हैं। इसलिए गलती से भी इस तरह की गलती करने की कोशिश नहीं कीजिएगा।
क्या मजबूरी है मेरी बताइए। मैं अभी आपको बताती हूँ, मैं अभी आपको बताती हूँ कि मैंने।
ओए होए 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 होए, नमकीन के चटकारे लेते हुए टकटकी मार के डिबेट शो को पॉज रिपीट कर कर के देख रहे हैं जोगिंदर जी। इनकी तरह आप भी देखें अपने फेवरेट डिबेट्स को रिपीट कर और डाउनलोड कीजिए ABPLIVE app अपने स्मार्ट टीवी पर।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।